हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो मैं फिर से आ गई हूँ कुछ अमेजिंग और बहुत ही यूज़फुल घर और kitchen से जुड़े टिप्स एंड hacks लेकर, जो मेरे लिए तो बहुत ही ज़्यादा काम के हैं और उम्मीद करती हूँ आपके भी ज़रूर काम आएंगे। आपके रोज़मर्रा के लाइफ के जो मुश्किल काम होते हैं उनको आसान बनाएंगे। तो वीडियो अगर यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं आज की सबसे पहली टिप कौन सी है। आजकल लगभग हर कोई जो है लेंस वाले चश्मे को वेयर करता है। लगभग बहुत ज़्यादा टाइम तक हमें पूरे दिन में इसको पहनना पड़ता है, जिससे हमारे नाक पर है ना थोड़ा सा निशान पड़ जाता है, क्योंकि चश्मे का जो ये टिप होता है ना, ये हमारे नोज़ पर प्रेशर देता है, जिसकी वजह से वहाँ पर हल्का सा रेडिश सा हो जाता है। कई बार इचिंग भी होती है और धीरे धीरे क्या होता है वहाँ पर निशान पड़ जाते हैं, ब्लैक से निशान हो जाते हैं। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, ये जो चश्मे का टिप होता है ना, यहाँ पर आप ले लीजिए वैक्स, जो मोमबत्ती होती है ना, वो मोमबत्ती का आप ले लीजिए और इस तरीके से थोड़ा सा वहाँ पर रब कर दीजिए, उसकी मतलब एक कोटिंग कर दीजिए। उसके बाद आप जब चश्मे को पहनिएगा ना तो जो नोज़ हमारा है वहाँ पर प्रेशर नहीं पड़ेगा, साथ के साथ जो निशान हो जाता था ना वो नहीं होगा। तो ज़रूर करके देखिएगा, बहुत ही यूज़फुल टिप है। अगर आप रेगुलर चश्मे को वेयर करते हैं तो इस ट्रिक को यूज़ करके देखिएगा। I hope आपको ज़रूर पसंद आएगी टिप। तो चलिए देखते हैं हमारी नेक्स्ट टिप कौन सी है। तो नेक्स्ट टिप है यहाँ पर इस तरीके के जो ऑयल डिस्पेंसर होते हैं ना, उनसे जुड़ी हुई। तो हम इसको यूज़ करते हैं और जिस भी सरफेस पे रखते हैं आप देखते होंगे थोड़ा बहुत जो है ऑयल लीक करता है, जिससे वो सरफेस स्टिकी हो जाता है, गंदा हो जाता है। फिर उसको साफ़ करने में जो है हमारा काफ़ी ज़्यादा जो है समय मेहनत भी लगता है। तो आप क्या करिए, इस तरीके का फॉयल पेपर आप ले लीजिए और कोई भी पेन आप लेकर इस तरीके से जिस शेप का आपका कंटेनर है ना, उस शेप का आप उसमें निशान बना लीजिए। जैसे सर्कल में है तो थोड़ा सा बड़ा करके इस तरीके से बना लीजिए। उसके बाद हमें क्या करना है, सीज़र की हेल्प से इसको कट कर लेना है। और इसको कैसे यूज़ करेंगे, ये जो बॉटल है ना, आप इसके ऊपर इस तरीके से रख कर इसको ऊपर की तरफ आप प्रेशर करिए, मतलब शेप दीजिए उसको। तो ये जो फॉइल पेपर होता है ना, ये मोल्ड हो जाता है जिस शेप में आप इसको डालना चाहें। तो इस तरीके से आप उसको थोड़ा सा टाइटली इस तरीके से शेप में ले आइए। उसके बाद जहाँ पर भी आप ऑयल कंटेनर को रखते हैं ना, वहाँ पर आप इसको रखिए। जब भी आप ऑयल को यूज़ करिएगा, उसके बाद जो ऑयल कंटेनर है वो आप उसी में लेकर रख दीजिएगा। मतलब एक ये बाउल का शेप समझिए ले लेता है, जिससे है ना जो भी ऑयल लीक करेगा वो इसी के अंदर रहेगा। और कुछ दिन पर जैसे वो गंदा हो जाता है तो आप उसको चेंज कर दीजिए। जिस सरफेस पे आप रखिएगा ना वो गंदा नहीं होगा, जिससे आपको ज़्यादा सफाई नहीं करनी पड़ेगी, जिससे आपका जो समय है वो भी बचेगा और साथ के साथ मेहनत है वो भी बचेगी। तो छोटी सी टिप है, I hope आपको ज़रूर यूज़फुल लगी होगी, तो ज़रूर करके देखिएगा। चलिए देखते हैं हमारी नेक्स्ट टिप कौन सी है।
तो यहाँ पर लिया है मैंने प्याज, और प्याज अभी बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली हो रखा है, तो इसको बर्बाद करने का तो हम बिल्कुल भी सोच नहीं सकते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम ज़्यादा प्याज जो है वो कट कर लेते हैं और उसको हम यूज़ नहीं कर पाते हैं। अब इसको अगर हम रख देते हैं तो थोड़ी देर में जब इसको आप यूज़ करते होंगे तो देखते होंगे कि एक थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है, साथ के साथ उसमें एक अजीब सी स्मेल भी आने लगती है। तो उससे बचने के लिए कभी भी अगर आप एक्स्ट्रा प्याज कट कर लेते हैं और उसको स्टोर करना है, थोड़ी देर के बाद आपको जैसे शाम में यूज़ करना है, तो आप क्या करिए, उस प्याज पर नींबू इस तरीके से लगा दीजिए। उसके बाद आप इसको रखिएगा तो बिल्कुल भी जो है इसका कलर चेंज नहीं होगा, येलो नहीं होगा। और गर्मी का टाइम है ना, तो बहुत जल्दी जो है इसमें से स्मेल आने लगती है, तो वो स्मेल नहीं आएगी। तो ज़रूर करके देखिएगा, बहुत ही यूज़फुल टिप है। आई होप आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और इस टिप को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप हमारी कौन सी है। इस तरह का जो जार होता है वो हम इस्तेमाल करते हैं बच्चों के लिए मिल्क शेक बनाने के लिए, बनाना शेक बनाने के लिए। फिर हम क्या करते हैं, इसको वॉश करके इस तरीके से रख देते हैं। लेकिन आप देखते होंगे ये अच्छे से सूखता नहीं है, साथ के साथ एक अजीब सी बैड स्मेल इसमें से आने लग जाती है। तो इसके लिए आप क्या करिए कि एक क्लॉथ पिन इस तरीके से आप ले लीजिए और इसको इस तरीके से खड़ा करके रखिए। इससे क्या होगा ना कि नीचे गैप बनेगा, जिससे जो एयर है, हवा है, आर पार होगी और जो मिक्सी जार है ना वो अच्छे से ड्राई होगा, किसी तरह की कोई भी स्मेल नहीं आएगी। धूप रहता है तो किसी तरीके से ये सूख जाती है, लेकिन अभी जैसे बारिश का मौसम है तो वो चीज़ें अच्छे से सूखती नहीं है, ड्राई नहीं होती हैं। तो अगर आप इस तरीके से जार को रखते हैं ना तो वो बहुत ही अच्छे से सूख जाएगा, कोई भी बैड स्मेल उसके अंदर से नहीं आएगी। तो आई होप ये टिप भी आपको ज़रूर यूज़फुल लगी होगी, ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। बहुत सारी लेडीज़ होती हैं जिनके हथेलियों की जो स्किन होती है ना बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। तो क्या होता है ना कि वो जब मिर्ची वगैरह कट करते हैं तो हाथों में बहुत ज़्यादा जलन होने लगती है। तो उसको तुरंत ही दूर करने के लिए एक टिप आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आई होप आपको ज़रूर पसंद आएगी। जब भी आप मिर्ची को कट करिए ना, हाथों में जलन हो रही है, तो सबसे पहले तो आप हाथ को अच्छे से हैंड वॉश से आप उसको वॉश कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, फ्रिज में से ठंडा दूध लेना है, ज़्यादा नहीं, हाफ़ चम्मच काफ़ी है। और ठंडा दूध लेकर आपको है ना हथेलियों पर इस तरीके से फिंगर में जहाँ पर भी आपको इचिंग हो रही है ना वहाँ पर आप रब करिए, कुछ सेकंड आप रब करिए। उसके बाद फिर से आप साबुन से हाथ को धो लीजिए। आप देखिएगा तुरंत ही उस जो जलन होती है ना मिर्ची को कट करने से वो ठीक हो जाएगी। तो टेस्टेड हैक है, बहुत ही यूज़फुल टिप है, ज़रूर ट्राई करिएगा जब भी आपके साथ अगर हाथों में इस तरीके से जलन होती है तो। आई होप आपको ज़रूर पसंद आई होगी ये टिप। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। हम कहीं बाहर जाते हैं तो कुछ ना कुछ मेडिसिन्स होती हैं जो साथ में कैरी करते हैं, खासकर जिनके छोटे बच्चे हों तो कुछ मेडिसिन्स होती हैं जो हम साथ में ले जाते हैं।
अब बैग में हम इसको रखते हैं, डर बना रहता है कि कहीं ये लीक ना कर जाए। तो उसके लिए आप क्या करिए, इस तरीके की जो पॉलीथीन होती है ना, जो हम लोग सब्ज़ी वगैरह या फिर कोई भी ग्रॉसरी लेकर आते हैं तो पॉलीथीन मिलती है ना, बस आप इस तरीके से गोल शेप में या फिर कैसे भी आप छोटा सा पीस आप कट कर लीजिए। उसके बाद ये जो दवाई की बॉटल होती है ना, आप इसके माउथ में इस तरीके से लगाकर उसके बाद ढक्कन को आप लगाइए। अब देखिएगा जो कैप है ना बहुत ही अच्छे से टाइट हो जाएगा, बिल्कुल भी लीक नहीं करेगा। आप बेफिक्र होकर अपने बैग में इसको रख कर कहीं पर भी ट्रैवल कर सकते हैं और इसको रखने से फिर आपको ये भी नहीं डर रहेगा कि आपके बैग में का कोई सामान भी ख़राब होगा। तो ज़रूर करके देखिएगा, कभी भी ट्रैवल पे जाए तो इस टिप को ज़रूर यूज़ करिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। ये जो टिप है आपको इस बारिश के मौसम में बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। अभी जैसे कि कभी भी बारिश हो जाती है, थोड़ी सी धूप निकलती है, फिर बारिश हो जाती है, इसकी वजह से हमारे जो कपड़े हैं वो सूख नहीं पाते हैं, अच्छे से ड्राई नहीं हो पाते हैं। उसका पानी निकल भी जाए लेकिन फिर भी हल्का सा सिमसिमा सा बना रहता है। और ख़ासकर जो बच्चों के यूनिफॉर्म्स होते हैं या फिर जो अंडर गारमेंट्स होते हैं वो सुखाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, क्योंकि उनको डेली फिर वेयर करके जाना पड़ता है और फिर अगर अच्छे से ड्राई नहीं होता है तो एक स्मेल आने लगती है। तो उसके लिए आप यहाँ पर लीजिए एक पतीला और इस तरीके से गैस पर आप उसको थोड़ी देर के लिए गर्म कर लीजिए। अच्छे से जब वो गर्म हो जाए तो आपको गैस ऑफ़ कर देना है। उसके बाद ये जो अगर आप थोड़ा सा बड़ा बर्तन लेते हैं तो एक बार में काफ़ी सारे जो कपड़े हैं वो आप उस पर रख कर ड्राई कर सकते हैं। और इस तरीके से जो पीछे का हिस्सा होता है ना, यहाँ पर इस तरीके से आप कपड़े को रख दीजिए। मैंने जानबूझ के जो है कपड़े को अच्छे से जो है पानी डाल के भिगोया है ताकि आपको पता चल सके। आप देख सकते हैं जो हमने गर्म पतीले पर कपड़े को रखा है और भीगा हुआ कपड़ा है, जिसकी वजह से वो जो स्टीम है कितने अच्छे से निकल रही है, जिससे हमारा जो कपड़ा है बहुत ही जल्दी जो है वो ड्राई हो जाएगा। अगर हल्का फुल्का सिमसिमा कपड़ा है तो आप इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ करिएगा, इससे आपके कपड़े बहुत जल्दी सूख भी जाएंगे। और इस तरीके के जो छोटे छोटे कपड़े होते हैं ना, उनको सुखाना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि फिर अगर वो सूखते नहीं हैं तो फिर बच्चे पहन नहीं पाते हैं। तो इस तरीके से आप अपने कपड़ों को ज़रूर सुखाइएगा, बहुत ही अच्छे से ड्राई हो जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ही देर में जो एक कपड़ा है बहुत ही अच्छे से सूख चुका है। तो इस तरीके से जब भी आपके साथ ये प्रॉब्लम हो, कपड़े सूख नहीं रहे हैं, तो इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ करिएगा। या फिर जैसे हम खाना बनाते हैं, कुकर वगैरह गर्म रहता है ना, उस टाइम भी आप उसके ऊपर इन कपड़ों को रख कर ड्राई कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपको ज़रूर यूज़फुल लगी होगी। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आज के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको ज़रूर यूज़फुल लगे होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको इनमें से कौन सी टिप सबसे ज़्यादा यूज़फुल लगी है और आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, ताकि मैं जान सकूँ मेरा वीडियो कहाँ तक गया। कल फिर मिलती हूँ ऐसी एक नए वीडियो के साथ, कुछ नए टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, जुड़े रहिएगा मेरे चैनल से। Good bye.